इन कपूर और आलिया भट की आप कमिंग फिल्म ब्रम्हास्त्र का ये ट्रेलर हुआ आउट ट्रेलर को देखकर रोंगते खड़े हो जाएंगे आप सभी के अगर आपने अब तक ब्रम्हास्त्र का ट्रेलर नहीं देखा तो वेल बिना मस्किये वे जल से जल देखें आईए आपको मैं बताऊंगे इस वीडियो में और आपके सिस्पेंस के लेवल को और भी ज्यादा हाई करने वाली हूँ ब्रम्हास्त्र का ट्रेलर आपके रोंगते खड़े कर देने वाला ट्रेलर है नमस्कार मैं इस नग्दास वागत करती हूँ आप सभी का अपमारे चैनल पर गाइस बैसिकली दे मच अवेटेट अपकमिंग फिल्म प्रम्हास्त्र जिसमें मुख्य केवदार में आप देख सकते हैं अमताब बच्चन, नागरजन, रनबीर कपूर, आलिया भट और मॉनी रॉय इन सभी को में लीड रोल में आप देखेंगे हाला कि आपको बता दू कि ये फिल्म अभी फिल्हाल रिलीज होने में टाइम है और इसके फिल्म की रिलीजिंग डेट है 9th of September लेकिन फिल्हाल इसके ट्रेलर आउट हो चुके हैं और ट्रेलर को देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाने वाले हैं इस फिल्म के ट्रेलर में आप देखेंगे कि फुल टू जी एफेक्स एफेक्स के साथ इस ट्रेलर को जबर्दस तरीके से अमेजिंग बनाया गया है ट्रेलर को देखने के बाद आपके वाकई गूस बम्स आ जाने वाले हैं जैसा देखा गया है कि बेसिकली इसमें रणवीर कपूर जो की मेन लीड में हैं और फाइनली वो शिवा का किरदार ने भा रहे हैं तो वहीं आल्या भट जो है वो ईशा का किरदार ने भा रही हैं दोनों के बीच एक लविंग केमेस्ट्री दिखाई गई है तो वहीं अमिताब बच्चन नागारजुन नजर आएंगे इस फिल्म में जो की एक सेवियर की तरह नजर आने वाले हैं तो वहीं नेगेटिव किरदार में आपको नजर आएंगी अंधेरी की रानी यानि की कहीं ना कहीं जो नेगेटिव किरदार है वो मौनी रॉय का है और मौनी रॉय नजर आएंगी आपको नेगेटिव अफ़तार में तो ये जो ट्रेलर है वो आपको ट्रेलर देखने के बाद फुल टू स्टोरी समझ में आएगी कि किस तरीके से ब्रह्मास्त्र जो है जो सेविय और जो है रनबीर का पूर्ट जो कि शिवा का किरदार हाला कि शिवा इस बात से बिलकुल भी उसे पता नहीं होता कि उसके बनता है और फाइनली शिवा जो है ये तमाम नेगटिव एनरजी से तमाम जो अन्वांटेड जुक्ची राक्षा से उनसे लड़ते हैं तो ये फिल्म बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है इस फिल्म के ट्रेलर को देखकर आपका सस्पेंस लेवल और एक्साइटमे लेकर आ रहा है तो पूरी की पूरी फिल्म कितनी इंट्रेस्टिंग और जपरदस्ट और अडवेंट्रस होगी अगर आपने अब तक ट्रेलर एंजॉय नहीं किया तो जल से जल एंजॉय करें और अपने फर्स्ट रियाक्शन से हमारे साथ शेर करें और 9 सेप्टेंबर का कितना बेसबरी से इंतजार करें है आप सभी ये भी बताएं कमेंच करके तुमाम अब बताएं